हलो दोस्तों आप से भी कैसे है मैं सुलिप चापती दीरेजिंट इस्टीव आपको स्वागत है आज हम स्टार्ट करने वाले हैं स्क्वाइर रूट्स यानि वर्गमुल वर्गमुल किसी भी एक्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्डेंट टॉपिक है बहुत इंपॉर् लेशन है आपका ठीक है तो स्क्वाइर रूट्स सुरू करते हैं स्क्वाइर रूट्स यानि इसको कहते हैं वर्गमुल पहले हम जानते हैं कि वर्ग क्या होता है यानि वर्ग संक्या इसको कहते हैं इंग्लिश में स्क्वाइर नमबर ठीक है वर्ग संक्या इसको कहते हैं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है वर्ग संक्या वह होता है यदि उसी संक्या का यदि किसी संक्या का उसी संक्या से अगर हम गुड़ा कर दें तो शंक्या वर्ग कालाती है जिससे माल है हमने का यदि किसी संख्या का उसी संख्या से हम गुड़ा करा दें तो शंख्या क्या कराती है वर्ग कराती है जैसे हमने कहा दिया कि तीन है तीन का हम तीन से गुड़ा करा दें तो तीन पर इस्वायर हो जायागा या नहीं वर्ग हो जायागा तो यह हमारा क्या होता है व 1 होता है अगर बेश समान हो तो घात चूड़ जाता है जैसे m to the power 1 multiply n to the power 1 is equal to sorry m to the power 1 multiply 1 m to the power 1 तो क्या होगा आपका 1 plus 1 1 यानि m is square ठीक है इसको दूसरे रूपे भी का सकते हैं x to the power m multiply x to the power n is equal to x to the power m plus n same way condition है और यहाँ पर 1 plus 1 is equal to 3 square हो जाता है ठीक है तो अगर हम किसी संख्या का उसी संख्या से गुड़ा कर दे तो उसका वर्ग का लाता है यानि वर्ग की संख्या का लाती है ठीक है चाहिए आप कोई साभी लेलो गुड़े 2 कर लो 2 square होगा 4 गुड़े 4 कर लो 4 का square होगा अब बात आती है कि वर्गमूल किसे कहते हैं क्या गते है वर्गमूल तो किसी संख्या का वर्गमूल वह संख्या है किसी SIM का वर्गमूल वह संख्या है जिसे वर्ग करने पर वह संख्या प्राप्त लियाती है वर्ग मूल किसी संख्या का वर्ग मूल वह संख्या है जिसे वर्ग करने पर वह संख्या प्राप्त हो जाती है हो जाती है जैसे माल लीजे हमने कहा यह चार है वह चार का हम वर्ग मूल कैसे करते हैं दो गुड़े दो यानि हम लिख सकते हैं इसको टू दी पावर टू और यह हम अपना निकल जाता है तो यानि हम इसका वर्ग मूल अगर निकालना हो तो दो तरीके से निकाल सकते हैं पहला गुड़न खंड वीधी द्वारा और दूसरा भाग वीधी द्वारा तो जो वर्गमुल निकालने की वीधी है वो दो तरीके का हैं पहला है गुड़न खंड भी दी और दूसरा है आपका भाग भी दी ठीक है दीखे बहुत important lesson है और इसे समझने कोशिस करना अगर एक बार समझ लिए तो फिर से बोलने वाला नहीं है कभी जिंदिगे बे ठीक है कैसे करते हैं यानि हम गुड़न खंड की बात करें दो दूनी चार और दो एकनम दो यानि हमने पेर केतने का बनाया दो का बनाया और दो का पेर ही आपका एक सिंगल पेर होता है यानि एक सिंगल डिजिट होती है दो के पेर में ही होता है अगर नो का हो तो हम कैसे करेंगे तीन तरीके नो तीने कनम तीन यानि हमने पेर बनाया और पेर में क्या होता है एक डिजिट आपकी बाहर निकल जाती है वो हमारा क्या होता है बर्गमूल होता है जैसे हमने 64 का बर्गमूल निकालना हो तो कैसे करेंगे गुड़नखन कीजिए इसको दू त्याही छे दू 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 पेर बनाओ कितना है एक दो तीन चार पांच छे दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े कि तो चार चार विच्छ नी आत सिदें हमने म applies को सकती है कि आठ रोदी आठ लिख सकते हैं यानी आठ है grow दो गूड़े दो गूड़े दो गूड़े दो गूड़े दो घूड़े दो गूडे दो दो चार छै यानि हमारा यहां से कितना पीर बनाए है दो दो यहां प्रक्त क्रक्छक ऑक इस सब्सक्राइब नहीं हो तते बताओipज कितना दू निकलेगा टीक सब्सक्राइब निकल was a kiss थे-ग, THAT तो ये हमारे question है का वर्लों के सब ayample है हम आगे चलते हैं कि बर मुल निकालते के सब्सक्राइब करेसे हमें दो तरह के से निकाला भाग भी दी और गुड़न खंड़ भी दी अब हम आगे चलते हैं कि अगर माल लिए कि यह आपका है कि हम कुछ बात कर लें जिसे एक का स्क्वाइर कितना होता है एक दो का स्क्वाइर कितना होता है चार तीन का स्क्वाइर कितना होता है नौ चार का स्क्वाइर कितना होता है शोलह पांच का पचीस छे का चक्तिस साथ का उन्चास आठ का चोंसट नौ का एक यासी दस का अंडेड़ ठीक है एक ग्यारा का एक सो एक आईस बारा का एक सो चोगालेस तेरा का एक सोनात्तर चोदा का और पंदरा का और ऐसे करकर के बीस तक का स्क्वाइर लगब लगब भीस क्या लगब तीस तक का स्क्वाइर आप लोग याद कर लीजिए जिससे हमें किसी भी कोस्टन को साल्व करने में कोई दिक्कत नौ ठीक है अगर मान लीजिए हमें वर्ग मूल निकालना है तो उसकी जो मेथड्स है उसके जो ट्रिक है जो साड़ तरीक है जो आप सेकेंडों में लगा सकते हैं उसको कैसे लगा सकते हैं यह हम देखते हैं कैसे करेंगे देखो यह तो अपना है यह तो अपना एक से लेकर तीस तक पुरा वर्ग याद कर लेना ठीक है उससे हमें आसान हो जाता है रास्ता जैसे मान लीजिए हमें निकालना है जैसे इसक्वाइर निकालना हमें किसी का जैसे मान लीजिए हमें निकालना हो इस पाइर निकलना हूरा हुँ में आपको चंतावसो शीयत्तर t0, 7566 का हमें क्या निकालना है वर्ग-वूर निकालना है उसको कैसे निकालने यह स्दृ इसको निकालने के लिए यह हमारे वर्ग-वूर सुल है वह आपका जो शी अकतर का अब कि लेकिन इसको निकालेंग कैसे असान ट्रीक से उझे का कि is है कि तरीका है कहा है और कि आपका से प्रूः को जानियेगा यदि है प्रश्ण का जाओ कि काई यंक है कप्रस्ण का इंक काई यंक मान लीजा इसमें एकाई क्या है एकाई दहाई सेक्ड़ा हजार इसी तरह सब की एकाई उने डिजिट होती है उसके बाद उत्तर का एकाई यंग जैसे प्रश्ण का एकाई यंग क्या है जैसे मान लीजा आपका एक है तो एक मान लीजा अगर प्रश्ण में एक है तो एक कहाँ कहा आता है देखिए उत्तर में कहाँ का आया एक यहाँ पर आया और एक यहाँ यहाँ यानी एक और नो एक और नो कि आपके स्क्वाइर में एक आया है ठीक है एक और नो की अब देखिए अब क्या रहा है चार और चार चार और चार कहा रहा है आपके दो प्रश्च में चार कहा का रहा है दो और आठ के स्क्वाइर में आया है ठीक है उसके बाद आईए नौ पे नौ कहा कहा रहा है आपका तीन के स्क्वाइर में और तो साथ के स्क्वाइर में ठीक है अब आगे क्या रहा है चैश्च आपके कहा का रहा है एक दो यानि जो हमारा छे आ रहा है हुआ के और चार्के स्कॵाइर में रहा है और शचुको 16 और छचा के 36 ठीक है 5 योग पाराच है ठीक है पांच की मैं पांच आया है ठीक है अब आजाए आप्या क्या क्या है अब बचके हमारा नौ नौ कहा कहा है हमारा देखिए ये नौ नौ तो हो गया ठीक है ये हमारा जो है एंसर का रूप है ये हमारा एक शौट ट्रेक है अब मैंने आपको बताया क्या बताया इसका बर्गों लिकाना है तो आप जोड़ा बना लिए कितर से जोड़ा बनाएंगे एक आई अंक से आपने जोड़ा बना लिया जोड़ा बनाते ही आपने ये देखा कि इसके जो यूनिट डिजिट है यानि एक आई अंक है उच्छ है उच्छ है कहां कहां पर आया है च्छ शहँरे रेन चार के वर्ग में आया है कि का विद के इसका विदी डीजिट यह और इसका विदी काउन अब दीखिए संताउं कहाँ पह वा शंताउं उन्चाज कया 34 संताौ екहीं-कहीं अहीं पह वोगा तो जहांबं यह आता एजिसके नीचे ठीकि उसकी वाले अंग को ले लेते हैं यानी हमारा साथ और प्राट के बीच में संतावन पड़ेगा तो हम इसको ले लेंगे क्या हो जाएगा शाथ और साथ को क्या करेंगे ठीक इसके अगले वाले से हम क्या करते हैं गुड़ा कर देते हैं यह होता है छपन ठीक है अब जो है हम इसके पास जाते हैं यहां साथ हमने ले लिया ठीक है यहां साथ उतार लिये हैं अब यह 56 का संटावन से हम कंप्रीजन करते हैं तो कंप्रीजन करने के देखते हैं कि संथा आधा है जो है 56 है चुटा है तो संथाओन क्या है 56 से बढ़ा है इसलिए बड़ा बड़े के पास जाएगा और जैसे जाएगा यह रिपलेस होके इसकी ज प्रिक्स हो जाएगा ठीक है थोड़ा समझने कोशिस करना देखिए अगला एक्जाम्पल है अगला एक्जाम्पल ले लेते हैं दूसरा है चलब दूसरा एक्जाम्पल ले लिए हैं 89 एकईस 89 अटरूट 79 ट्वेंटीवन हमने यह बताया था कि आपको जूड़ा बना लेना है इस स्कॉयर की बात कर रहा हूं जूड़ा बना लिया है पहले जोड़े से देखो आप जो लास्ट पर जो इकाही अंक है एक वह एक किस कि किस में आया है एक और नौ में आया है क्यो कि उसके बाद दूसरे वाले पेर चल आते हैं 79 देखतें हैं 79 कहां पर आएगा चॉंसर और तो ठीक इसके जहां आता है यहां पर आया तो थीक उपर वाले को ले लिते हैं तो हमने तर लिया जो हमने लिया उसको एक अधिक यानि 9 से हमने गुड़ा कर लिया 72 आया 72 का जह प्रिषुले आने कंद द्ास सब्सक्राइब ए फिर वह पीञा की फिर टुछ डी perspectives HD 001 खी हाएगा तो यहांभीक साज। तेना क कम है निया सी जा सब्सक्राइब का जाएगा शाजाए। ठीक है चलिए एक जम्पल और देख लीजिए यह दूसरा था तीसरा एक्जम्पल है 56 25 अब देखों यहां पर सिर्फ 5 है तो 5 के जो वर्ग है सिर्फ 5 ही होगा यहांप च्ण बनाया 29 इसके उपर वाले क visualize 7 खकें स्maुटने और 500 ही नहीं है चाथें हमारा देखाए त्रीक है यह हमारा कि मुझे आसा है कि आप लोग बहुत अछी तरीके Reason ओंगे चलिए और शीजामपल पर चलते हैं अगले एक्जाम्पल पर चलो अगला एक्जाम्पल है हम लेते हैं कि एकईस साथ नौ एकईस साथ नौ यह हमें बरुबून लिकाना है ठीक वैसे हम इसमें जोड़ा बनाएंगे जोड़ा बना लिए और लास्ट वाले डिजिट को हमने इसको एक साथ रग दिया कीजिट के जोड़ा बनेगा नहीं तो इसके साथ रख दिया अब यहां देखा नौ काऊ कहां पे आया है तो हमारा कहां पे आयेगा हमारा दूस सुलो कहां पेया है हमारा 216 जो है चावदा का अगर बढ़ करेंगे एक सु चानवे और यह दोसो पचेस तियानि इन दोनों के बीच में आएगा तियानि यह चावदा हो जाएगा चावदा कर लेंगे और चावदा का हमें पंदर में गुड़ा कर देंगे तो कितना आजाएगा इसके गुड़ इसके गुड़ानफल 14 और 15 को जब हम गुड़ा कर लेंगे तो हो जाएगा हमारा गुड़ा कर लो ऐसे कर सकते हैं पंदर को क्या लिख सकते हैं 14 प्लस एक और 14 में 14 गुड़ा करोगे तो एक सुच्छानवे प्लस 14 छह चार दस नवज दस जीरो एक ग्यारा और 210 कितना होगे 210 को इसके पास रे जाएंगे और इससे कंप्रिजन करेंगे अब देखेंगे क्या है बढ़ा है इसलिए ये 7 के पास जाएंगा किस लिए इसका और क्या होगा 147 होगा यह हमारा थिक है कि एग गुड़ा करने का एक तरीका यह भी है इंग ठीक है एक सो चोच्छापन एक सो चोच्छापन है चलिए है एक सो चोच्छापन इसको कीजिए फिर से वही पेर बनाना है और यह हमारा हो जाएगा इसमें क्या होगा हमने लाज डिजिट देखा शिक्स सिक्स के चारा हो चैनल क्या रहा है एक सो चाहा एक सो चोच्छांटीस कहा एगा एक सो चोच्छी समय गए गारा और बीच भीच वह तो ठीक हम उसके उपर वाले लेंगे एक सो बत्तिस इसका हम कंपरिजन करेंगे यह बड़ा है इसलिए बड़ा बड़ेक पास जाएगा 116 ही है थीक है यह हमारा वर्गमन लिकाल लेके सब तरीके है चलो चलते हैं अब कुछ प्रैक्टिस करते हैं कुछ कोश्चन पर कुछ कोश्चन देखते हैं इसके में दुमागे चलते हैं कि यह सबसे असान तरीके हैं वर्गमन लिकालने का अब चलिए अब एक्जामपल लेते हैं इस पर इसका बर्गमन लिकालना है इसका मान लिकालना है अब एक्टीवन दिवाइद वैड़ यह दिवाइदगालना लिकालना देख गालना लिकालना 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 है अंडरूट जिरो पॉइंट जिरो नाइन एक वल टू देखो क्या हो जाएगा इसका क्या होगा देखिए इसको हम लिख सकते हैं नौ गुड़े नौ इसे हम क्या लिख सकते हैं हमने का दस्मलोग बाद जितने आपके अंक है उतने भागिक रूप में आप एक क्या जिरो जायेगा है और जैसे हम बर मुल मैं अग्र इसको एक क्या क्या गए जितने तक इसका यहां कि निकल जाएगा बर्मूल यहां पर क्या हो जाएगा 9 यहां हो गया 9 का बर्मूल कितना हो जाएगा 3 divided by इसका हो जाएगा 10 ठीक है देखो multiply कर दो 9 by 10 गुडे 3 क्या हो जाएगा नत्री 27 पट्य 10 बाग करो 27 यह हमारा answer हो जाएगा दो 10 गुडे 7 देखो उत्तर यहां हो जाएगे नहीं एक इनट एक इनट रुख जाओं डिमेड़े वी 1 नाइन बाई 1 गुडे 10 गुडे 3 हो जाएगा यह से थोड़ा समा मिस्टेक हो गया था यह 90 हो जाएगा 3 हो जाएगा और यह हो जाएगा तिन तरीक है 9 यह आपका हो जाएगा 30 यह answer होगा वो मिस्टेक हो गया था इसके नीचे आ गया था ठीक है यह होगा चलिए अगला कोश्चन है अगला कोश्चन अगला कोश्चन है हमारा उसको साल्ब करते हैं कि क्या होगा जैसे कोश्चन है हमारा एक्जामपल एक्जामपल है हमारा अंडर रूट 36 multiply 3 minus 5 multiply 7 divided by minus 4 और multiply 289 ठीक है देखिए इसको कैसे साल्ब करेंगे यहां देखिए 36 का परकमूल कितना होगा 6 गुड़े 3 यहां क्या होगा 5 गुड़े 7 यहां क्या हो जाएगा minus 4 और 289 किसका परकमूल होता है देखिए 15 कपर करेंगे 225 और यहां पे क्या होगा 18 कपरकमूल करो 18 19 करो ओ सरी 7 का 17 करो साथ सत्य उन्चास चार साथ चार ग्यारा साथ और एक नौ आठ दो यहांनि यह सत्र का परकमूल हो गया सत्रा अब क्या होगा जत्री यथःारा पांसत्य पैन्चास वरी क्या हो जाएगा सत्रा च Lehr को ओ हुलवे सत्रा तो निращ चांतिस और चों त्रीज उन्य CHANत्यां चांतिस उन्य चोंतिस उन्यें जाएगा ठीक है यह हमारा उत्तर हो जाएगा ठीक है इस टाइब के कुश्चन हमारे सब सारे फूछते रहते हैं एक्जाम में ठीक है दोस्तों एक एक्जाम पर लोग है उसको साल्ब करना है चलो इसे भी साल्ब करो कैसे करेंगे चलिए बहुत अच्छी सवाल है देखो को स्वेश्चन है हमारा अंडरोट गुड़े जीरो घ्रण गुड़े जीरो घ्रण जीरो घ्रण दो देखो ऐसे कोश्चन को साल्ब करने के लिए तरीका है तरीका यह हैं कि जितने आपके दस्मलों के बाद डिजिट है उसकी काउंटिंग कर लीजिए काउंटिंग कर लीजे कितने हैं एक दो पीन चार पांच शहत नो डसशिता इवाक है यानि इसको मतलब यहां से क्या होगा दस्मिलो जितने हमारेश सब हढ़ जाएंगे यह हट गया, इस सब हट गया, बराबर है, हट गया यह, यह हमारा हट गया और इनको असानी से 8 आदो, ठीक है, अब देखो, आठ से 8 गैंसिल और 2 दूनी 4, 4 चौको 16, 4 यह हो गया हमारा, ठीक है, अब देखो बचा क्या ब्रेकेट में अंडरूट नाइन थर्टेशिक्स फॉर नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन चत्तिस का च्छै और चार का दू चत्त्री अठारा अठारा दोनी चत्तिस यह हमारा एंसर हो जाएगा ठीक है तो यह थे हमारे कोश्चन आपके स्क्वाइर रूट के हैं बहुत असान कोश्चन है ठीक है आप कुछ अगले कोश्चन पर चलते हैं कुछ अगला कोश्चन है हमारा बहुत अच्छा कोश्चन है उसको मसाल्व करते हैं चलिए कोश्चन है कोश्चन है आपका अंडर रूट तू सही चाओदा बटे पतचेश देखो इसमें क्या होता है अगर मान लीज़े हम आपका परणुल है जिसे कोई अंक है श. वाइ तो हम उसको क्या लिख सकते हैung यक्स और वाई अगर मान लिज़े कुछ ऐसे है यक्स बटे वाइ तो हम इसको क्या लिख सकते हैं अंडरूट यक्स बट्टे अंडरूट वाई अगर आपका ऐसे हो जेड सही यक्स बट्टे वाई तो हम क्या लिख सकते हैं इसको अंडरूट जेड वाई प्लस यक्स बट्टे वाई यह हम इस का परियोग हम आसानी से कर सकते हैं आप इसमें का तीन डिजिट भी हो जैसे आप मैंने माल लिया अंडर रूट एक्स अंडर रूट वाई और अंडर रूट जेड तो भी हमारे क्या होगा एक्स वाई जेड होगा ठीक है तो इन सब सारी शीजों को ध्यान बरखिएगा सेम वही कंडिशन क्या किया यहां पे हम हमारे इसकी रूट में हो गया तो हम इसको लिख सकते अंडर रूट शिक्ष्टी फॉर पर टेंडर रूट पचीस और चौंसरट का पर लाट होता है इसका पांच यह हमारा इंसर यह कौन सा भीन है यह अनुचित भीन है यह अगर इसको मिस्रित भीन में बदलना हो तो कैस से बदलेंगे पांच एक नम पांच और तीन आठ यह हमारा इस तरह भी हो सकता है ठीक है दोस्तों तो यह हमारा था आज का स्कॉयर बहुत इंपॉर्टन से संता और वीडियो को जादे जादे सेर कीजिएगा अगर नय है तो जरू सब्सक्राइब कर लीजिएगा लाइक क कीजिएगा कोई बात हो तो जरू कमेंट बॉक्स में लेखिएगा और मिलते हम अगली क्लास में तक के लिए धन्यवाद